गुद मॉर्णीन कैसे आप सभी लोग आयोब सभी अच्छे होंगे मैं भी ठीक हूँ और आज दीन है संडे का टाइम अभी हो रहा है आठ बज़े रहा है अभी मैं उठी थी छही वजे सुभा में सुभा उठने पादात है तो संडे रही है मंडे तो सुभा ऊठ गई थी में चैई ज़या और संडे को तौल जाता काम रहता है मैंने इक फ्रीज को इकल बंद कर दिया था सोची थी कि दितल ऊपाई करूंगी वेसल दून घूंगी तो फ्रीज मैंने कल रात को इस गया नहीं अभी तक वैसे यह बरफ उसमें तो इसलिए मैंने छोड़ दिया है और बच्चे भी सोये हैं तो बेट सिट भी नहीं धोया गया है जाड़ों पोचा कुछ भी नहीं हुआ है और जब ज़्यादा काम रहता है मैं तो समझ भी नहीं आता है कहां से सुझू करूं कहां से खत्म इसलिए अभी तक मेरा कुछ भी नहीं हुआ है जार यह नास्ता बनाने के लिए हस्बंड गये है अभी मार्केट आज आएंगे वो तो नास्ता करेंगे तो इससे पहले मैं बना देती हैं कामिश पहले और चली आहीं मैं नास्ता बनाने के लिए नास्ता में आज आलू का बनाओंगी और रूटी बनाओंगी क्योंकि मेरे गर में पूरा सब्जी खतम हो गया है इसलिए हस्बन गया है लाने मार्केट तो घर में स्रीफ आलू पड़ा था तो आलू का भुजी और रूटी बना दूगी बुजी जैसे सिंपल वाला बनता है तो ऐसे जी बना रही हू है रही है रही है जिन दूगाते जेंगे लेकिन मुझे आलू फ्याज को कंपनेसमाइणा नश्खतन कंपित्ते दूप z surgeons amy concerns मश्रूप आब गड़ा हो एसको अगया सब्काना विशना अब के वालू कहां उन्हें सबस्क्राइड है तो मैंने अरभ नालू को भी थोड़ा अलू को बहुत ही पतले आकार में काटे हैं इससे क्या होगा आलू बहुत जल्दी सीच जाएगा और ज्यादा टाइम भी नहीं लगेगा तो ढखकर मैंने दस से 20 मिनट तक पका लिया था अच्छे से और देखें मेरा भूजिया लगभक बनी गया है यह देखें कितना मेरे हजबन भी चले हैं मार्केट से और मैं जल्दी जल्दी रोटिया बना देती हूं उनके लिए उखा कर सायथ काम पर भी जाएंगे इसलिए मुझे संडे को भी सुबह उटकर नास्ता बना देना पड़ता है सबसे पहले क्योंकि पताने कब उनका फोन आ जाए और उनक से खतम और जब जहाएं कैपड़ा रहता है तभी मैं सी लागाती हूं और मैं संडे को ही मसीन में कपड रहती हूं क्योंक्रिछूं जहाएं बहुत ज्यादा कपरा रहता हैं का युनिफ निफर्म वेट स्रीट सारे में उसी दिन धूती हूं तो मैं सुबहाई उठकर मसील में कपड़े डाल दिये थे अपना होते रहेगा और में इधर अपना काम भी कर लोगी तो सबसे पहले मैं कीचन की सफाई कर देती हूं कीचन गंदा रहता है तो अच्छा भी नहीं लगता है और बासी कीचन में खाना पकाते भी नहीं है और हजबन का फोन आया था हमेशा के जैसा हजबन का फोन आ गया था तो वह चले गए ड्यूटी और उनके आने से पहले मुझे खाना बना कर रखना पड़ेगा ताकि वह खा कर थोड़ा से रेष्ट कर पाए तो इसके लिए पहले मैंने कीचन की सफाई कर दी है जल्दी जल्दी से और जो भी थोड़े बहुत कर दो बहुए है और नास्ता का ओ मैंने ध्हो लिये हैं और यह है चीकन मैं हर सदेव आपके साथ चीकन का नहाँ रेसेपी से चेह करें हो और इस बार भी बिल्कुल यूनीक तरीके से मैं चीकन ररीजिब बनाने वाली हूं तो उसके लिए पहले मैंने चीकन को अछी तरी मैंने थे खु और सहांते मैंने क्या में तो यह तो मुला कर देती हुँ अदा गंटा के लिए रग देती। अग्समानी था मशाले कर लेती हुँ तो देखे हैं मैंने थोड़ा सा कढ़ाई में धनिया दिया है धनिया के बाद मैंने जीरा दिया है और जीरा डानने के बाद ये खड़े मसाले हैं लॉंग, इलाईची, धालचीनी, जावित्री और इसे मैं थूरी दिर फ्राइ कर लेती हूं ज्यादा फ्राइ नहीं करना इसे इस धीमी आज पर फ्राइ करना है और ये देखिये सावुत जाल मिर्चे है, इसे भी मैं अच्छे से फ्राइ कर लेती हूं और ये ए तिल, ये सफेद तील है, और इसका बहुत अचчи लगेगा टेस्ट चीकन में जर्स मिक्सर अमेवाइ कर लेती हूं जो हे जो मार्केट में मिलता है वही वाला नार्या将 भूरा भूरादा है आपके पास अगर फ्रेस वाला नारियल होगा तो उसका यूज़ करिएगा उसका बहुत अच्छा लगता है टेस्ट मेरे पास तो यही वाला था इसलिए मैंने थोड़ा सा सेक लिया है कड़ाई में और चली आई उमें चिकन बनाने के लिए तो चिकन बनाने के लिए सबसे पहले मैंने कड़ाई गरम करके तेल डाला है और तेल डालने के बाद दो तेजपत्ता दिया है तेजपत्ता डालने के बाद मैंने दो बड़े साइज का प्याज डाला है जिसे मैंने पहले ही चौप करके रख लिया था यह ज्यादा बारिक नहीं है और ज्यादा मूटा भ मेरे से क्योंकि जब मैं खाना पका रही थी उस्टाई में इस्टोरेस फूल इस्टोरेस फूल बता रहा था तो वीडियो डिलिट करने के चकल में सायद वह भी डिलिट हो गया था लेकिन उसे कोई फर्क नहीं बढ़ता है जादा मैं बता देती हूं आप लोगो को प्याश अब झालन के यौन के बाद में मैंने मैगनेट किया हुआ दा दिया और चिकन को अच्छी ठोड़ा सव चान देती हूं और सी तो आख में अच्छे से भूराल स सुखय नथा चांवा य। बहु टाल देती हों हो और साथी में मैं थैसे बटकूल एकुल नहीं हिसुनेयाइ फर अपकाती इससे क्या होता है खाना का अलग टेस्ट आ जाता है और झाल वी बिलकुल ऑच्छी तरह से तो देखे हे मैंने टो डाल दिया है और जादा टेमाटर में नहीं डाला है यह चौप किया हुआ टिमाटर इसलिया ड़ोग को ज्दोटको जादा मैंने चिकन को अच्छे से मुडियम तुलो फ्लेम पर 15-20 मिन तक भून लिया है और चिकन का कलर देखकर आप पता कर सकते हैं कि मेरा चिकन कितना अच्छा बना होगा तो चिकन का रेसिपी में हर संडे को आप लोगों साथ सेयर करती हूं लेकिन नया नया तरीका से मसाला तो सेयर करते रहती हूं मसाला अच्छा से पक जाने के बाद में मैंने थोड़ा सा पानी एट कर दिया है और ज्यादा पानी का इस्तिमाल नहीं किया मैंने तो थोड़ी दर पका लेते हैं और चलते हैं दूसरा काम करने के लिए देखे मेरा पूरा कपड़ा भी धूल चुका ह है और मेरे ड्रायर काराब है इसलिए मुझे हाथ से ही नीचोड़ना पड़े गा और मसीन में कपड़ा धुने से मुझे बहुत गुसा आता है क्योंकि मैं बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है कंपड़ा दुन्ने में इसे अचा तो मेरा हाथ ही है इसे फटा-फट हो जा को थारल लुक्त है और देख़ज़ की थार है। सब्सक्रायद कर देख़ी सब्सक्राइब हम सब्सक्राइब कंसे ल तो तो करना जरूरी पृटेब क 150 नसी टार दीज के परेथे वह की टीज़ डोटाज़ वाक है अगर और यह offline ? सब्सक्राइब नेर्गी आगРЕए मैं उसे में रखती लेकिन अवी तो साफ है नहीं और सारा सब्जी बैंग में जाएalf हो जाएगा करोंगी तो मैं रख के या और जगा Papas इतना सारा सब्जी हैं एक सब्सक्राइब खतम और पुलाओ पकान और पार पार्श वहां मैं थोड़ा सर कम पियार यूशं और और दाल टाल मेंने पंहाँ करो से और डाल ses ताकि आप लोको अच्छा से दीखे तो देखे प्याज थोड़ी दिर पकाने के बाद मैंने बारी कटी हुए टामाटर डाल दिया है और टामाटर को भी बिल्कुल पतला पतला सेप में काटना है इसलिए मैंने इसे भी चॉपर में चॉप कर लिया है और प्याज थोड़ा सा पक जाने के बाद में मैंने अधरक लहसन डाला है अधरक लहसन को अच्छे से पका लेना है प्याज अधरक लहसन टमाटर को अच्छे से पका लेना है और इसमें इलाइची मण डालिएगा प्लीस इसमें इलाइची नहीं पड़ता है और साथी में मैंने डाल दिया है नमक ठीके से पकागे खाते हैं मैंने आप लोगों के साथ में बिजय कर रहे हूं और यहां कोलकाता इस्टा रायनी नहीं मिलता है यहां इसी तरीके से ब्यानी मिलती तो देखे मासाल्ब अच्या पख जाने के वाद मैंने चावल डाल दी है और यह ale- बिर्यानी चावल तो है नहीं फिलान मेरे पास न इसलिए मैं normal rice बना रही हूं आप लों के पास अगर बिर्यानी rice उत उसी बनाएगा तो मैंने ढ़ Milky लास चावल लिया है और चावल को अच्छे से मसालों के साथ में पका लेना है और हलके हाथों से चावल को चलाना है ज्यादा ताकत का इस्निमाल नहीं करना है बस हलके हाथों से चलाते हुए चावल को मसालों के साथ में अच्छे से मिक्स कर देना है और चावल मेरा अच्छा से भून गया है तो को अच्छे से मिलाने के बाद अब मैं इसमें पानी डाल देती हूं और चावल मेरा ढाई ग्लास था इसलिए पानी मैंने चार ग्लास लिया है और बास्मती राइस रहता है तो और भी थोड़ा सा कम पानी लगता आप जो भी राइस लीजेगा उसी के गॉर्डिंग पानी ड ठाला जाता है इसलिए मैंने सावूत हरी मिर्ची डाल दिया और उपर से जब मेरा चावल हाफ Oh God ca full को हो गया था तो मैंने फूट कोलर डाल दिया है और मैंने दूद के साथ में घोला था पानी के साथ घोला था आप लोग चाहे तो फूट कलर को दूद के साथ में घोल साबू थरी मिर्ची डाल दिया है और उपर से जब मेरा चावल हाफ कुक हो गया था तो मैंने फूट कलर डाल दिया है और मैंने दूद के साथ में food color को नहीं घोला था, पानी के साथ घोला था, आप लोग चाहे तो food color को दूद के साथ में घोल सकते हैं, उससे बहुत अच्छा टेश्ट आता है, मेरे पास तो दूद नहीं है, इसलिए मैंने पानी में ही घोल कर डाल दिया food color, ढख के छोड़ द दिखाऊंगे आप लोगो, अभी उपर उपर से दिखा देती हूं, मेरा चाबल कितना गला है, और कितना अच्छी तरीके से गला है, एक अग धाना खिला है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है, और इसमें तेल का यूज थोड़ा सा ज्यादा करना पड़ता है, अगर तेल ज सफाई करने के लिए, क्योंकि काफी टाइम हो रहा है, और मेरे हजबन अभी तक आए भी नहीं ड्यूटी से, वो आएंगे तभी मैं खाऊंगी, और बच्चे भी खाएंगे, तो इसलिए मैं थोड़ा-थोड़ा कुछ कुछ काम कर लेती हूं, क्योंकि काम का तो अभी बा सामा ज़्या तर रखती हूँ, और मैं पाणी नहीं रखती है, वहन पाणी मैं फेर में सफब कर लेपाने पर पर लिऑ नए ап है जो बिल्कुल भी अच्छा हैं तो देखे फ्रीज की सफायी हो गई है अच्छा टरीके से और मेरा देखें चमक उठा है बहुत अच्छा लगता है सफी kannst कि अधा की जड़ी घंडा होता है। सफाइय करने के बाद बहुत अच्छा लगता है। गरना थे गरना मच्छ इएक तो साब सफाइय करने के बाद में सारी सामान js kalkanno को और जो भी मेरे हस्थर लाया है थे मार्केट से वह सारे सामान भी अरेंज करके रख देती हूं और सबजीयों को मैं हमेसा फ्रीज में ही रखती हूं और उनी चीज को फ्रीज में रखती हूं जो कि बाहर खराब हो रहे हैं तो देखे मैंने सारा अरेंज कर दिया है और अरेंज करने के बाद में फ्रीज देखे एक अगदाना खीला हुआ है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है, और मैं हमेशा ही बनाते रहती हूँ, मुझे तो आदत हो गई बनाते बनाते, तो तेलगी श्टाइल का बिरियानी यहां का बिरियानी ऐसे ही रहता है, चावल अलग रहता है, और चीकन अलग रहता है, दोनों स तरीके से खाना खाया है पूरा गड़ चीट चीट कर और कीचन की हाला तो देखने लायक भी नहीं है पूरा कीचन बिखरा पड़ा है तो चलिए मैं फटा-फट से सब काम करके आप लोगों से मिलती हूं और वीडियो काफी लंबा हो जा रहा था इसलिए मैंने बहुत चीज हाई देखिए मैंने नहा लिया है नहा कर बहुत अच्छा लग रहा है नहाने के वाद में सच्मिल बहुत अच्छा लगता है तो इसलिए मैंने नहा लिया ऐसे तो मैं डेली सुभा ही नहा लेती हूं लेकिन आज लेट हो गया काम करते कर लेकिन आज लेट हो गया काम करते भीज्टेन करती हूं, च्छैंभी वजी मैं उड़ गई थी. उसी ताइम दोगा हुँ, और करते करते हुआ जा दिन क्या, utterly hot when I ressass पदा चल जाएगा मैं सारा दिन क्या करतीं। बहुत गुसा आता है वो ऐसे पूसते रहता है। हाला कि हज़़न लोगा संडे को छुटी भी रहता है, हमारा तो कभी भी छुटी नहीं रहता है। उटे संडे को ज्यादा हमारा लेट हो जाता है काम करने में। फिर भीनो गों बोग ऐसे पूस पर यह तो मुझे बहुत घुस्सा हताय Α्यास हम लोग वी चुपटी होता एक दिन एक दिन भी मिल जाता है चुपटी तो कितना अच्छा रहता महिना में खम शकम एक पर खुपटी होना चाहे और तो भीना कना है न मुझा कमेंट करके बताईएगा और वीडियो काया अब हरी मुझा करके रटाईगा वीडियोपसंद गेगा प्लीज विडियो को लाइक करिएगा अधर चैनल को सबस्क्राइब करिएगा तो बता कि एगा